2022 और 2023 की मेरी favourite hoodies और sweatshirts H&M की, उनकी हम बात करेंगे इस वीडियो में। हे गाइस, अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हो, मेरा नाम है तरुण। इस चैनल पे मैं बात करता हूँ फैशन और स्किन केयर के बारे में। अगर आपको इन दोनों चीज़ों में से किसी में भी है दिलचस्पी, देन कंसिडर सब्सक्राइबिंग। आज की वीडियो में मेरे पास हैं चार SWEATSHIRTS और तीन HOODIES H&M की 2022 और 2023 की कलेक्शन में से जो मेरी फेवरेट है, उनके प्राइसेस की मैं बात करूंगा, फिटिंग की बात करूंगा, उनके साइजेस की बात करूंगा, कौन सा साइज मैंने पहना हुआ है, और सबके सब लिंक्स जो होंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होंगे। सो बिना किसी देरी के let's get started with the video. तो सबसे पहली हुडी जिसकी मैं बात करना चाहता हूं, that is a basic hoodie, जो हमारे पास H&M में नंबर थ्री असेंशियल वाली कैटेगरी में से है। I think यहाँ पे असेंशियल्स आइटम्स आ जाती हैं जो H&M को लगता है कि हर किसी की वार्डरोब में होनी चाहिए, और I think एक Black Hoodie सबके पास होनी चाहिए। और यहाँ पे हमारे पास जो ड्रॉ स्ट्रिंग्स मिलती हैं, कैंगरू पॉकेट मिलती है। और अगर मैं इसकी फिटिंग की बात करूं, यहाँ पे हमारे पास रेगुलर फिट है और मैंने यहाँ पे साइज़ मीडियम पहना हुआ है, और फिटिंग I think काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। आ, मैं पर्सनली जो HOODIES पहनता हूँ या क्लोथ्स करंटली जो मेरा टेस्ट है वो थोड़ा ओवर साइज्ड और रिलैक्स फिट का है, और ये रेगुलर फिट जो है यहाँ पे मैंने जो मीडियम साइज़ पहना हुआ है I think perfect fitting देता है, बहुत ज़्यादा ओवर साइज फिटिंग नहीं देता। सो आसानी से अगर मैं इसको किसी स्लिम फिट जैकेट के साथ भी स्टाइल करना चाहता हूँ तो आसानी से हो जाएगी। And I like the fact that कि इसका हुड जो है ये बड़ा है, स्पेशली uh, जिम के टाइम पे या फिर you know whenever I wear a cap, तो उस टाइम पे मुझे हुड साथ में पहनना पसंद है। तो कई बार देखा जा सकता है कि अगर स्लिम फिट्स HOODIES हों या फिर इवन रेगुलर फिट वाली HOODIES भी हो ना, उनका जो हुड होता है काफ़ी ज़्यादा छोटा होता है, तो अगर पहन लो ना वो बच्चों वाली फील आती है। तो ये चीज़ मुझे इसकी काफ़ी ज़्यादा पसंद है। अगर मैं यहाँ पे इसके प्राइस पॉइंट की बात करूँ, ये यहाँ पे इसका एक्चुअल में प्राइस 2300 वेबसाइट के ऊपर है, पर ये जो I think मुझे हुडी मिली थी, आ, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, बट स्टोर पे मैंने I think around thirteen to fourteen hundred में इसको बाय किया था इस क्रिसमस वाली सेल पे। तो I hope दोबारा विंटर्स के लास्ट में जाके दोबारा सेल आएगी तो उस टाइम पे ज़रूर इसको बाय करना। अदरवाइज लिंक नीचे भी मैंने दिया हुआ है, तो अभी if you can afford then I think this is a great piece for you to invest. अब अगली वाली हुडी जो मेरे पास है वो भी एक बेसिक कलर में है, ग्रे कलर में हमारे पास देखने को मिलती है। और यहाँ पे जो इसकी फिटिंग है, यहाँ पे हमारे पास ओवरसाइज्ड फिट है। और आप देख सकते हो कि पुरानी वाली जो मैंने Black Hoodie पहनी हुई थी, अगर मैं इससे कंपेयर करूँ तो इसका भी साइज मीडियम है और उस वाली हुडी का भी साइज मीडियम था, पर ये वाली ग्रे वाली हुडी आप देखोगे कि ये ज़्यादा ओवरसाइज्ड है, इसकी लेंथ भी ज़्यादा बड़ी है, इसका हुड भी compare to that hoodie, although उसका हुड भी काफ़ी अच्छा था, बट इसका हुड और ज़्यादा जो है बड़ा है। तो मुझे ये पर्सनली वर्कआउट्स करते टाइम बहुत ज़्यादा पसंद है।
पर इसकी आई थिंक एक नुकसान बस इस हुडी का ये है कि ये उसकी तरह इतनी वर्सेटाइल नहीं है। रेगुलर फिट आई थिंक दोनों जगह चल जाएगी, स्लिम फिट जैकेट्स के साथ भी, ओवरसाइज जैकेट्स के साथ भी, बट ये जो होगी ये बस ओवरसाइज जैकेट्स के साथ या फिर वैसे हमने पहन ली तो उसके दौरान आई थिंक बढ़िया लगेगी। अगर मैं इसके प्राइस पॉइंट की बात करूँ तो यहाँ पे 1500 इसका प्राइस पॉइंट है, बट ये मुझे जो थी एक हज़ार में पड़ी थी। और करंटली भी अगर मैं चेक कर रहा हूँ तो H&M पे इसका प्राइस जो है करंटली मुझे एक हज़ार शो कर रहा है। तो I think this is a great buy. इसका अगर मटीरियल की बात करूँ तो इसका थोड़ा सा आई थिंक पतला मटीरियल है उस वाली हुडी से, बट इट्स नॉट लाइक कि वो बहुत ज़्यादा पतली वाली जो हुडी होती है। I think this is a great hoodie. Workout करते टाइम बहुत ज़्यादा मज़ा आता है, मज़ा आता है इसमें वर्कआउट करते टाइम। और I think this is superb अगर you know travel करते टाइम आप इसको पहन रहे हो। I think this is a great article. अब लास्ट वाली हुडी जो मेरे पास है this is in orange colour, और यहाँ पे ये H&M की हुडी जो है ये थर्मोलाइट मटीरियल में है। H&M का थर्मोलाइट मटीरियल अगर आपने सुना होगा तो H&M का कहना है कि थर्मोलाइट मटीरियल उनका जो है वो आपको इतना ज़्यादा बल्क नहीं देता, पर आपको काफ़ी ज़्यादा वार्म लगता है। तो अगर मैं इसको कंपेयर करूँ बाकी दो HOODIES के साथ, डेफिनेटली ये थोड़ी सी, थोड़ी नहीं कहूँगा, बट आई थिंक काफ़ी ज़्यादा, बहुत ज़्यादा बनी, पर हाँ ये वार्म है और इसका मटेरियल जो है बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। और इसकी अगर मैं फिटिंग की बात करूँ, इसकी ओवर साइज्ड फिट है और यहाँ पे मैंने साइज़ जो है मीडियम पहना हुआ है। आई फील लाइक कि मुझे साइज़ जो था एस लेना चाहिए था, पर मुझे एस साइज़ मिला नहीं और ये बस ऑनलाइन अवेलेबल थी, तो मीडियम साइज़ भी जब मैंने ऑर्डर किया, हाँ इसकी लेंथ जो है ज़्यादा है, पर मुझे फिटिंग काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है इसकी। लेंथ वाइज मैं पर्सनली इसको माइंड नहीं करता हूँ, बट कुछ लोगों के लिए इशू हो सकता है, उनको ज़्यादा लेंथ लग सकती है, पर मेरे लिए this is completely fine. And मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है कि इसके पीछे जो बड़ा सा यहाँ पे हमारे पास प्रिंट दिया हुआ है, काफ़ी स्ट्रीट स्टाइल वाली ये जो है वाइब देता है। यहाँ पे हमारे पास कोई भी स्ट्रिंग्स नहीं है हुडी में, जो बाकी दो HOODIES में स्ट्रिंग्स थी यहाँ पे स्ट्रिंग्स नहीं है, कैंगरू पॉकेट है। एंड फिट जो आप देख सकते हो कि शोल्डर से हमारे पास ड्रॉप शोल्डर फिट देखने को मिलती है और कलर बहुत ज़्यादा वाइब्रेंट है। मेरा पर्सनल फेवरेट ऑरेंज कलर, मुझे ये वाइब्रेंट कलर बहुत ज़्यादा पसंद आया, तो मेरे लिए ये काफ़ी ज़्यादा आई थिंक एक ओवरसाइज हुडी बढ़िया है। और अगर मैं इसके प्राइस पॉइंट की बात करूँ तो एक्चुअल में इसका प्राइस जो दिया हुआ है 2700 दिया हुआ है, पर करंटली सेल पे, और मैंने भी जब इसे सेल पे लिया था थोड़े दिन पहले ही मैंने इसको लिया, तो ये मुझे 1600 में पड़ी है। तो आई थिंक 1600 अगर मैं क्वालिटी की बात करूँ, अगर मैं डिज़ाइन की बात करूँ, अगर मैं फिट की बात करूँ, आई थिंक 1600 बहुत वर्थ इट है इसको लेना। अब ये तो बात हो गई हमारी HOODIES की। अब बात करते हैं SWEATSHIRTS। हुडी भी एक तरह की SWEATSHIRT ही होती है, पर यहाँ पे हमारे पास हुड आ जाता है। और यहाँ पे सबसे पहली SWEATSHIRT जिसकी मैं बात करना चाहता हूँ वो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे पहनी हुई है। ये भी पुरानी वाली आ, पुरानी मैं कह रहा हूँ पिछली वाली हुडी की तरह ही ये भी थर्मोलाइट मटेरियल में हमारे पास अवेलेबल है और यहाँ पे मैंने साइज़ एस पहना हुआ है। तो मुझे इसलिए लगता है कि अगर मैंने एस साइज़ इसका मुझे बढ़िया फिटिंग दे रहा है, ना ही बहुत ज़्यादा लेंथ है पर एट द सेम टाइम मुझे ओवर साइज्ड फिट जो चाहिए देखने को मिलती है। यहाँ पे हमारे पास कोई भी पॉकेट्स नहीं है और अगर आप नेक देखोगे इसकी मॉक नेक है। मॉक नेक मीन्स कि थोड़ी सी टर्टल नेक वाली, टर्टल नेक तो काफ़ी ज़्यादा चली जाती है ना आपके बिल्कुल यहाँ तक नेक तक, बट ये यहाँ पर रहती है नॉर्मल क्रू नेक से इसका बड़ा कॉलर है, तो उसकी वजह से इसको जो है मॉक नेक बोला जाता है। तो आई थिंक एक वो भी डिटेल काफ़ी बढ़िया है। आगे की तरफ हमारे पास बड़ा प्रिंट देखने को मिलता है, पीछे की तरफ हमारे पास प्रिंट नहीं है। कलर मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। ग्रीन मुझे वाइब्रेंट कलर्स ऐसे बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। स्ट्रीट स्टाइल फिट है। अगर आपको ऐसे कलर्स नहीं पसंद, आपको स्टाइलिंग में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है, पर आई पर्सनली फील लाइक कि स्टाइलिंग बढ़िया हो सकती है। मटीरियल वार्म है, बाकी HOODIES के अगर मैं कंपेयर करूं, बाकी SWEATSHIRT से कंपेयर करूं, थिक है और काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट मटेरियल है और फिटिंग मुझे बहुत ज़्यादा इसकी पसंद आई। अगर मैं इसके प्राइस पॉइंट की बात करूँ देन अगेन ये भी जो थी 2700 की थी और सेल पे अगेन ये 40% ऑफ पे जो मिली है मुझे 1600 में मिली है। तो I think this is a great buy. और मैंने हाइट और अपना साइज़ सब कुछ यहाँ पे बताया हुआ है। हाइट मेरी फाइव सेवन है, uh, मेरी चेस्ट साइज़ जो है 38 है, तो उस हिसाब से मैंने एस साइज़ इसका बाई किया तो ये वाली फिटिंग मिली है। तो अगर आपका you know size बड़ा है तो उस हिसाब से you know you can buy a hoodie और अ SWEATSHIRT. और लिंक जो होंगे सारे डिस्क्रिप्शन में सारे डिस्क्रिप्शन में मैंने दिए हुए हैं। अब बात करते हैं अगली वाली SWEATSHIRT की। यहाँ पे अगेन हमारे पास ग्रीन कलर में है, पर इसका थोड़ा सा टोन डाउन ग्रीन कलर है और ये रेगुलर फिट में है। और यहाँ पे साइज़ जो मैंने पहना हुआ है ये मीडियम साइज़ पहना हुआ है। यहाँ पे मैं पिक्चर एक्चुअल वाली उसकी रेफरेंस दे रहा हूँ बिकॉज आई फील लाइक कि मेरा कैमरा शायद इसका कलर प्रॉपरली नहीं दिखा रहा होगा, तो पिक्चर जो मैंने डाली हुई है उसका वैसा एक्चुअल में ग्रीन कलर है। अगेन कोई भी पॉकेट्स नहीं है और सिंपल सी क्रू नेक में हमारे पास SWEATSHIRT है और इसका मटेरियल बहुत ज़्यादा लाइट वेट है। आई थिंक जित, जितनी भी मैंने HOODIES और SWEATSHIRTS की सोफार बात की है, सबसे ज़्यादा लाइट वेट इस SWEATSHIRT का मटेरियल है। तो आई थिंक जब सर्दियां जाने वाली होंगी या नेक्स्ट वाली सर्दियां आ रही होंगी तो उस टाइम पे इसको पहनना आसानी से जा सकता है, बिकॉज बाकी HOODIES और ये वाली SWEATSHIRT जो मैंने करंटली पहनी हुई है ये थोड़ी सी थिक है तो आपको गर्मी लग सकती है। तो अगर आप एक ऐसी जगह पे हो जहाँ पे इतनी ज़्यादा ठंड नहीं है मुंबई वाली साइड पे, पर आप एक SWEATSHIRT पहनना चाहते हो तो आई थिंक उस टाइम के लिए बहुत बढ़िया SWEATSHIRT है। और अगर मैं इसके प्राइस पॉइंट की बात करूँ, इसका प्राइस 2000 वेबसाइट पे दिया हुआ है और करंटली 50% ऑफ है और मैंने भी इसको 50% ऑफ पे 1000 में लिया था। और अब फाइनली हमारे पास दो SWEATSHIRTS बच चुकी हैं और ये दो SWEATSHIRT जो हैं ये विमेन सेक्शन से हैं। I know कुछ लोग इंस्टेंटली जज करेंगे कि विमेन सेक्शन से कपड़े पहने हुए हैं।
Here is a thing bro, women section से मैं ये नहीं कह रहा कि आप जो है क्रॉप टॉप उठा लो, स्कर्ट्स उठा लो, पर कुछ ऐसे क्लोथ्स होते हैं जो मुझे लगता है कि मेन और विमेन के सेम है। SWEATSHIRTS, HOODIES, हाँ क्रॉप्ड में वो अलग बात है, या हमारे पास बस्ट वाली टॉप्स और HOODIES होती हैं वो अलग बात है, पर नॉर्मल वाली HOODIES और SWEATSHIRTS उनमें कोई भी डिफरेंस नहीं होता। तो काफ़ी ज़्यादा ऐसे कलर्स होते हैं H&M में जो विमेन सेक्शन में अवेलेबल होते हैं जो मुझे पसंद है या काफ़ी ज़्यादा लोगों को और भी पसंद आते हैं, रेड या फिर जो मैं अभी हुडी SWEATSHIRT की बात करूँगा तो वैसे कलर्स हमारे पास जो हैं देखने को नहीं मिलते मेन सेक्शन में, तो इसलिए विमेन सेक्शन में आप डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। और ये सबसे पहली SWEATSHIRT जिसकी मैं बात करने वाला हूँ, ये यहाँ पे हमारे पास रेड कलर में अवेलेबल है। आप देख सकते हो कि इसकी फिटिंग आपको देखते ही पता लग गई होगी कि कितनी ज़्यादा ओवरसाइज्ड है और लेंथ इसकी बिल्कुल परफेक्ट है। I would say that बिल्कुल स्लाइट क्रॉप है इसका, पर मेरी पाँच सात हाइट है, अगर आपकी ज़्यादा हाइट है देन प्रॉब्लम आपको आ सकती है, बट शॉर्ट हाइट जिनकी मेरी जितनी हाइट होगी तो उनके लिए बहुत बढ़िया चीज़ है। रेड कलर में आप देख सकते हो लॉन्ग स्लीव्स हैं इसकी, काफ़ी ज़्यादा ओवर साइज स्लीव्स हैं, पर यहाँ पे हमारे पास जो लेंथ है वो इतनी ज़्यादा बड़ी नहीं है, जिसकी वजह से ये मुझे पर्सनली SWEATSHIRT बहुत ज़्यादा पसंद है। रेड कलर में वाइब्रेंट एक कलर, टाइटन्स बड़ा सा यहाँ पे लिखा हुआ है। और अगर मैं प्राइस पॉइंट की बात करूँ, ये यहाँ पे हम अगेन 2000 की ये SWEATSHIRT यहाँ पे प्राइस्ड है और करंटली 40% ऑफ पे, और मैंने भी इसको 40% ऑफ पे लिया था 1200 में। अब आखिरी वाली SWEATSHIRT अगेन वुमेन सेक्शन से, और यहाँ पे हमारे पास ओवरसाइज फिट में है और यहाँ पे आप देख सकते हो इसकी लेंथ जो है पुरानी वाली SWEATSHIRT से ज़्यादा बड़ी है। और हाँ, मैंने पिछली वाली जो SWEATSHIRT थी उसकी साइजिंग मैंने यहाँ पे बता तो दी होगी, बात नहीं की थी, वहाँ पे मैंने एल साइज़ पहना था, इसका भी मैंने एल साइज़ पहना हुआ है। मेन सेक्शन में मैक्सिमम एम में मुझे फिटिंग बढ़िया मिल जाती है ओवरसाइज वाली, बट विमेन सेक्शन में जब भी मैं हुडी या SWEATSHIRT बाय कर रहा हूँ मोस्ट प्रॉब्ली वहाँ पे मुझे एल तक जाना पड़ता है, एक साइज़ बड़ा लेना पड़ता है। तो एल साइज़ में यहाँ पे मैंने वाइट वाली पहनी हुई है और आप देख सकते हो अगेन स्पोर्टी सा फिट है, वाइट कलर की हमारे पास SWEATSHIRT है, पॉकेट्स कोई भी नहीं है, पर यहाँ पे जो है हमारे पास ये जो ब्लू यहाँ पे एक्सेंट दिया हुआ है, एल ए लिखा हुआ है, तो आई थिंक ये थोड़ी चीज़ें जो होती हैं ना बहुत ज़्यादा सटल चीज़ें हैं, but at the same time काफ़ी ज़्यादा इसको स्पोर्टी बनाते हैं। और अगर मैं इसके प्राइस पॉइंट की बात करूँ, वेबसाइट के ऊपर 2300 इसका प्राइस पॉइंट है और जब मैंने इसको लिया था I think I paid around eleven to twelve hundred rupees for this sweatshirt. तो गाइज मुझे लगता है कि आपको Haul ये H&M की HOODIES और SWEATSHIRT का काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए डेफिनेटली कंसिडर सब्सक्राइबिंग। और अभी रिसेंटली मैंने जो है विंटर असेंशियल्स के ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई हुई है जहां पे मैंने 10 विंटर असेंशियल्स की बात की हुई है जो आपके वार्डरोब में होने चाहिए अगर आपने स्टाइलिश दिखना है विंटर में। So you can click right here. और अगर आप ऐसा ही एक Haul देखना चाहते हो H&M की वार्सिटी जैकेट्स का तो you can click right here. So guys, I will see you next time with my next video. Till then take care, goodbye.